Welcome to Indian scholarships friend. आज की इस वीडियो में हम लोग Nsp Scholarship पर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लॉगिन करके बताते हैं, Nsp Scholarship पर लॉगिन करके बताते हैं। यहाँ पर गूगल में जैसे हम टाइप करेंगे क्रोम ब्राउज़र में आके, यहाँ पर देखिए Nsp Scholarship portal आ जाएगा। तो यहाँ पर इसके रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर देखिए, ये मेरी हो सकती है वीडियो लेट है, क्योंकि मैं यहाँ पर ये वीडियो बहुत लेट बना रहा हूँ सबसे, क्योंकि मुझे कुछ काम आ चुका था, इसलिए मैं चैनल पर रेगुलर वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था। लेकिन अभी से मैं इंशाल्लाह रेगुलर वीडियो अपलोड करने की पूरी कोशिश करता रहूँगा। तो यहाँ पर आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा। यहाँ पर हम हमारे चैनल पर Nsp Scholarship रिलेटेड और भी ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो यहाँ पर आपको प्रोवाइड करता हूँ मैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपको इसका लुक देखना चाहिए। ये देखिए Nsp Scholarship पर अंडर मेंटेनेंस में ये Nsp Scholarship की साइट गई थी और इसका लुक पूरा चेंज कर दिया है Nsp Scholarship के portal का। तो यहाँ पर देखिए, आपको यहाँ पर नीचे भी आएंगे तो ये देखिए नोटिफिकेशन का भी लुक पूरा चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर ये नंबर विम्बर का सबका लुक यहाँ पर ये देखना बहुत ही चेंज हो चुका है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर ये बता रहा हूँ, एकेडमिक ईयर 2020, 21, 22 ही चल रहा है, तो वही यहाँ पर बता रहा है। तो वो न्यू ओपन होगा तब बताएंगे। और फिर ये देखिए न्यू रजिस्ट्रेशन आपको करना है, तो यहाँ पर से डायरेक्ट क्लिक करके आप न्यू रजिस्ट्रेशन करते थे। लेकिन यहाँ पर अप्लाई फॉर फ्रेश, ये, ये नए नया कॉन्सेप्ट यहाँ पर आ चुका है। यहाँ पर देखिए अप्लाई फॉर फ्रेश यहाँ पर ये है। फिर उसके बाद apply for renewal, apply for fresh और अप्लाई फॉर रिन्यूअल ये किसके लिए अवेलेबल है? ये दो तो पहले से थे, ये वाला लॉगिन और ये न्यू रजिस्ट्रेशन, ये दो तो पहले से थे। आपने अगर वेबसाइट को पहले से देखा होगा, नहीं देखा होगा तो हमें प्रीवियस वीडियो को क्लिक करके देख सकते हैं आप। तो उसमें एक दो महीने पहले की जो वीडियोस हमारे रहेंगी तो उसको क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो उसमें portal जो है वो बिल्कुल अल-, अलग था, लेकिन अभी यहाँ पर देखिए ये दो ही इसमें थे, लेकिन अभी ये दो नए भी ऐड हो चुके हैं, अप्लाई फॉर, फॉर फ्रेश और अप्लाई फॉर रिन्यूअल। तो यहाँ पर अप्लाई फॉर फ्रेश में जैसे हम बेसिकली क्लिक करते हैं तो अप्लाई फॉर फ्रेश में क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नज़र आता है। तो यहाँ पर आप क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको नज़र आता है अप्लाई फॉर फ्रेश। यहाँ पर देखिए fresh application for A Y यानी academic year 2022-23 will be opening soon, यानी फ्रेश एप्लीकेशन ये ओपन होने वाली है, बहुत जल्दी ओपन होने, होने वाली है। ये फ्रेश एप्लीकेशन जो है ना आपका, वो कि, किस ईयर के लिए, यहाँ पर देखिए आपको ईयर भी यहाँ पर नज़र आ रहा है 2022-23, यानी 22-23 जो एप्लीकेशन ईयर है तो उस ईयर के लिए आपका फॉर्म जो आप अप्लाई करेंगे वो ओपन बहुत ही जल्दी होने वाला है। तो जैसे ही होगा हम आपको वीडियो के थ्रू इन्फॉर्म कर देंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर अप्लाई फॉर रिन्यूअल पर जैसे हम क्लिक करके देखते हैं कि इसमें क्या, क्या अपडेट की हुई है, तो यहाँ पर क्लिक करके जैसे हम देखते हैं तो क्लिक, क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने नजर आता है, अप्लाई फॉर रिन्यूअल ऊपर लिखा आता है। तो इसके बाद यहाँ पर देखिए आपको दो यहाँ पर ये नज़र आते हैं, दो। सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सबसे पहले इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो क्लिक है to apply for renewal for Post matric scholarship scheme for C S, यानी सी एस के कैटेगरी के जो स्टूडेंट होंगे उनके लिए ये है ए वाई यानी एकेडमिक ईयर यहाँ पर ये इनका है 2022-23 ministry of social justice and empowerment. ये इस ministry of social justice and empowerment के अंडर में स्कॉलरशिप स्कीम आती है एससी स्टूडेंट के लिए। तो उनके लिए ये जो ओपन हो चुका है पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम का अप्लाई फॉर रिन्यूअल, वो यहाँ पर देखिए ये 2022-23 का ओपन हो चुका है इन लोग के लिए। तो उसके ऊपर में मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, चाहे तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, मैंने उसके ऊपर पूरा एक्सप्लेनेशन कर दिया था आपको, तो वो वीडियो भी मैं डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ आपको, और आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वो भी आप देख लेना। फिर इसके बाद यहाँ पर देखिए 2022-23 का ये इनके लिए ओपन हो चुका है। बाकी जितने भी स्कीम्स है किसी के लिए ओपन नहीं हो चुका है, सिर्फ S C student, ministry of social justice and empowerment इनके लिए ओपन हो चुका है। फिर इसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे यहाँ पर क्लिक करने के बाद renewal for all student scholarship scheme for A Y यानी academic year 2022-23 will be opening soon, यानी ओपनिंग सून जितने भी स्टूडेंट बाकी के हैं, यानी अदर यानी renewal for all other scholarship, यानी अदर स्कॉलरशिप स्कीम जितने भी अदर स्कॉलरशिप स्कीम है एससी स्टूडेंट को छोड़कर, यानी ministry of social ministry of social justice and empowerment को छोड़कर जितने भी अदर स्कीम है उनके लिए ये जो 22-23 का जो फॉर्म है वो अभी ओपनिंग सून है, यानी बहुत जल्द ये ओपन होने वाला है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी। और यहाँ पर आपको portal पर मैं लेकर चलता हूँ, तो यहाँ पर portal पर कुछ इस तरह से नीचे आएंगे। यहाँ पर देखिए सेंट्रल स्कीम में जितने भी स्कीम है किसी में भी 22-23 की स्कीम ओपन नहीं हो चुकी है। आपको यहाँ पर यूजीसी में भी बताऊंगा, तो यूजीसी में भी आप देख सकते हैं किसी में भी ओपन नहीं हो चुकी, स्टेट स्कीम में भी किसी में भी ओपन अभी नहीं है। तो ये ओपन हो ओपन होने की डेट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लूँगा। एससी जो स्टूडेंट है उन लोग के लिए ये portal में कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन उनको देनी थी कि एडिशनल ऐड करना था, इसके लिए ऐड कर दिया है। तो वो जो एससी स्टूडेंट है वो डायरेक्ट अप्लाई यहाँ पर से रिन्यूअल कर सकते हैं और फ्रेश भी डायरेक्ट कर सकते हैं। बाकी जो फ्रेश के लिए जो स्टूडेंट है वो उनके लोग के लिए portal open तो है, लेकिन उनको अभी ओपनिंग सून बता रहा है, बहुत जल्दी उनको फॉर्म ओपन हो जाएंगे। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको देनी थी आज की इस वीडियो में। तो कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आपने अगर अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिए, ताकि हम जब भी वीडियो आपको बनाए, आपके लिए वीडियो scholarship NSP scholarship के रिलेटेड वीडियोस बनाए, तो आपको जल्दी से जल्दी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलते मिलते हैं ऐसी ही नई वीडियो के साथ।